हेलो स्टूडेंट्स, शिक्षा मनोविज्ञान बाल मनोविज्ञान से संबंधित आज की हमारी प्रश्नोत्तरी है। कुछ प्रश्नों को लेकर के मैं आपके सामने उपस्थित हुई हूँ और आज के जो प्रश्न हैं वो भी एक ही टॉपिक से हैं, आपके शिक्षा मनोविज्ञान से। शिक्षा मनोविज्ञान अर्थात जो education psychology है उसका जो बेसिक्स होता है, यानी कि जो आपका मूलभूत जो टॉपिक है, बिल्कुल स्टार्टिंग का जो है कि होता क्या है, बेसिकली डेफिनेशंस क्या हैं, मीनिंग क्या है, उनके पर्सपेक्टिव क्या है। तो child psychology के जो बिल्कुल बेसिक टॉपिक है उन बेसिक टॉपिक से आज के प्रश्न जो है वो उठाए गए हैं और सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रश्न कई बार परीक्षाओं में आए हुए भी हैं और आने की संभावनाएं भी बनती हैं। विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी आप कर रहे हैं, मुझे पता है, और हर एक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी के लिए जहाँ पे child psychology और education psychology आपका आता है वहाँ के लिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रश्नोत्तरी है। सो आप लोग इसको क्वेश्चंस को देखें, अपनी कॉपी में नोट डाउन करते रहें, जिससे आपकी प्रैक्टिस अगेन एंड अगेन जो है वो होती चले। तो चलिए हम प्रश्नों को देखने का प्रयास करते हैं। देखें, सबसे पहला प्रश्न यदि हम लोग देखें तो पहला प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध है। शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध है, जो education psychology है उसका संबंध किससे है, ये आप दूसरे अर्थ में समझ सकते हैं। यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध है या शिक्षा मनोविज्ञान किससे संबंधित है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। कुछ ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। ए ऑप्शन है अधिगम की प्रक्रिया से, बी ऑप्शन है अधिगम की स्थिति से, सी ऑप्शन है अधिगमनकर्ता से और डी ऑप्शन होता है उपरोक्त सभी से। तो यदि हम शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध देखने का प्रयास करें तो अधिगम की जो प्रक्रियाएं होती हैं, जितनी भी प्रक्रियाएं हैं अधिगम के लिए निर्धारित की गई हैं, हर एक प्रक्रिया का संबंध जो है शिक्षा मनोविज्ञान से होता है। जो अ, शिक्षा मनोविज्ञान है उसका संबंध अधिगम की जितनी भी प्रक्रियाएं, संपूर्ण प्रक्रियाओं से होता है। अधिगम की स्थिति से चूंकि जितनी भी प्रक्रियाएं हैं, जितने भी प्रोसेस हैं education psychology के, जब आप हर एक प्रोसेस को शिक्षा मनोविज्ञान से जोड़ते हैं तो ऑब्वियसली उनकी जो कंडीशंस होंगी, जो डिफरेंट स्टेजेस होंगे, जो डिफरेंट अलग-अलग जो स्थितियां परिस्थितियां होंगी, हम उनको भी जो है वो शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित ही रखेंगे। तो अधिगम की स्थिति से भी ये संबंधित है और जब प्रक्रियाओं से संबंधित है, अधिगम की स्थिति से संबंधित है, तो वहां पे अधिगम करने वाला व्यक्ति यानी कि जो अधिगमन कर रहा होता है, अधिगमन करता या अधिगम करता, ये उससे भी संबंधित होता है। तो प्रश्न है शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध होता है, तो शिक्षा मनोविज्ञान के संबंध की अगर हम लोग बात करें तो इसका पूर्ण रूप से संबंध अधिगम से होता है। और यदि हम अधिगम की बात करें तो अधिगम में प्रक्रियाएं भी आ जाएंगी, अधिगम में उसकी स्थिति भी आ जाएगी और अधिगम में जो अधिगम करने वाला अधिगम करता है वो भी शामिल होगा। तो यहाँ पे जब ये तीनों शामिल हो रहे हैं तो जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? डी होगा, उपरोक्त सभी से। तो शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध किससे है? शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध उपरोक्त सभी से, अर्थात प्रक्रिया से, स्थिति से और अधिगमन कर्ता से, इन तीनों से ही होता है। इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या होगा? डी होगा। नेक्स्ट अगले प्रश्न पे आते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, एक शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग परिलक्षित होता है। एक शिक्षक है, वो शिक्षक शिक्षा मनोविज्ञान को किस रूप में या किस तरीके से प्रयोग में लेता है, हम किस तरह से उसको देख सकते हैं या किस प्रकार से दृष्टिगत होता है। तो प्रश्न है, एक शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग परिलक्षित होता है, यानी कि किस प्रकार से दिखता है। ए ऑप्शन है शिक्षण की उचित विधि के प्रयोग के रूप में। जब एक शिक्षक जो है शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग करता है तो किस प्रकार से जो है हम लोग उसको देख सकते हैं या किस प्रकार से वो परिलक्षित होता है। तो शिक्षण की उचित विधि के प्रयोग के रूप में जो शिक्षण की विधियां होती हैं, हर एक विधि का प्रयोग जो विभिन्न शिक्षण के कार्यक्रम होते हैं उनके लिए भिन्न भिन्न जो है वो सुझाए गए हैं। क्योंकि जो शिक्षण की क्रियाएं हैं, विभिन्न क्रियाएं भिन्न भिन्न प्रकार की होती हैं, तो क्रियाओं के अनुसार जो उनमें प्रयोग में ले जाने वाले मैथडोलॉजी होते हैं, जितनी भी विधियां होती हैं, वो विधियां भी भिन्न भिन्न प्रकार की होती हैं। तो एक शिक्षक क्या करता है, जिस तरीके की शिक्षण की पद्धति होती है, जिस तरीके के शिक्षण का कार्यक्रम चल रहा होता है या जिस तरीके के शिक्षण की प्रक्रियाएं होती हैं, वो उसी रूप में शिक्षण की विधि को अपनाता है और शिक्षण के कार्य को पूर्ण करता है। तो ए ऑप्शन हमारा क्या है, करेक्ट है। बी में आते हैं बालक के सर्वांगीण विकास में जो शिक्षक शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग है, शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग जो है एक शिक्षक बालक के सर्वांगीण विकास के लिए जो है वो करता है। सर्वांगीण विकास की यदि हम लोग बात करें तो सर्वांगीण विकास से तात्पर्य क्या है, आप अच्छी तरीके से जानते हैं। शारीरिक विकास, मानसिक विकास, आत्मिक विकास, सामाजिक विकास चारित्रिक विकास, ये सभी जो है विकास मिलकर के बालक के सर्वांगीण विकास को परिलक्षित करते हैं या इनसे बालक का सर्वांगीण विकास जो है वो दृष्टिगत होता है। तो एक शिक्षक जो है शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग करके बालक का सर्वांगीण विकास करता है या बालक के सर्वांगीण विकास में शिक्षक के द्वारा शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग कहीं ना कहीं विकासात्मक प्रक्रियाओं में और अग्रसर करता है। नेक्स्ट, पाठ्य सामग्री को बालकों के अनुसार क्रमिक करने में। देखिए जो पाठ्य सामग्री होती है, यदि आप मुझसे अग्री करें या आप जानते हैं तो पाठ्य सामग्री जो है उसको फॉलो करने वाले कौन हैं? पहला शिक्षक और दूसरा बालक। ये दोनों मिल करके ही जो है पाठ्य सामग्री का प्रयोग करते हैं, दोनों ही इसको फॉलो करते हैं। यानी कि जो पाठ्य सामग्री है उस सामग्री का प्रयोग शिक्षक के द्वारा भी किया जाता है और उस सामग्री का प्रयोग बालक के द्वारा भी किया जाता है। क्यों किया जाता है? ताकि जो पाठ्यक्रम है उस पाठ्यक्रम को पूर्ण किया जा सके। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण पार्ट ये होता है कि जब पाठ्य सामग्री को बालकों के अनुसार क्रमिक करने की बात आती है तो जो बालक है वो स्वयं इसको क्रमिक नहीं कर पाता है, क्योंकि उस विषय में उसको अत्यधिक जानकारी नहीं होती है। केवल टॉपिक वाइज यदि उसको अरेंज करना हो तो इतना तो जो पाठ्यक्रम होता है, जो निर्धारित सिलेबस होता है, उसमें ही क्रमिक रूप से आता है। लेकिन जब अध्ययन किया जाता है तो अध्ययन के समय शिक्षक के द्वारा टॉपिक्स जो क्रम निर्धारित होते हैं टॉपिक्स के, उन क्रमों को वो अपने पढ़ाने के स्तर पे या फिर बालकों के समझने के स्तर पे जो है वो निर्धारित करता है। आप समझ सकते हैं इस चीज को, यदि नहीं समझ पा रहे हैं तो मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल आपको देना चाहूंगी। मान लीजिए हमारे पास जो है पाठ्यक्रम में कुल दस टॉपिक दिए हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। अब अगर आप देखें जो पहला नंबर है, मान लीजिए पहला नंबर पे जो है कोई टॉपिक है, ए टू जेड कोई भी टॉपिक होगा और उस टॉपिक से संबंधित दूसरे नंबर पे उसकी विशेषता होगी, यहाँ पे उसका प्रकार हो सकता हो, तीसरे नंबर पे हो, चौथे नंबर पे उसकी परिभाषा होगी, पांचवें नंबर पे उसका अर्थ आ रहा होगा टॉपिक का, ठीक है, मीनिंग आ रहा होगा। छठे नंबर पे यदि देखें तो उसकी प्रक्रियाएं आ रही होंगी, यहाँ पे जो है उसके लाभ आएंगे, मान लीजिए। नेक्स्ट जो है वो हानियां आएंगी। Then मान लीजिए अगला टॉपिक सुझाव किसी भी तरीके का उस टॉपिक से संबंधित है तो वो आ रहा है। और दसवें नंबर पे यदि आप देखें तो ए टू जेड किसी के भी बारे में यहाँ पे कथन या आलोचना जो भी है यहाँ पे शामिल कर लेते हैं, ठीक है।
ये जो जितने भी टॉपिक्स हैं, ये जितने भी मैंने आपको तथ्य बताए, ये क्या है? ये निर्धारित हैं, ठीक है। ये क्या है? ये निर्धारित हैं। ये कहाँ पे निर्धारित हैं? पाठ्यक्रम में। अब शिक्षक का कार्य क्या होता है? शिक्षक जो है इसको अपने अनुसार, यानी कि जो बालकों को वो पढ़ाना चाह रहा है या किसी कक्षा कार्यक्रम में इस पाठ्य सामग्री के अंतर्गत जो पाठ्यक्रम है या जो पठन पाठन की प्रक्रियाएं हैं उनको क्रियान्वित करना चाह रहा है, तो वो समझने के आधार पे, यानी कि बालकों के समझने के स्थिति के आधार पे और स्वयं के जो है वो शिक्षण के पैटर्न के आधार पे और शिक्षण के विधियों के प्रयोग के आधार पे इसको क्या करेगा, क्रमिक करेगा। यानी कि सबसे पहले जो है वो टॉपिक लेगा, अब उसके अनुसार जो क्रम बिठाएगा उसमें सबसे पहले नंबर पे वो टॉपिक डालेगा, then topic डालने के बाद दूसरे नंबर पे वो पहले उसके अर्थ को बताएगा, टॉपिक के अर्थ को बताएगा, जो टॉपिक पढ़ा जा रहा है उस टॉपिक के अर्थ को बताएगा। मान लीजिए हमने एग्जाम्पल में शिक्षा मनोविज्ञान एक टॉपिक ले लिया है, तो शिक्षा मनोविज्ञान, सबसे पहले शिक्षा मनोविज्ञान होता क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान जो शब्द है उस शब्द के विषय में जो है वो बताया जाएगा पहले नंबर पे। शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ क्या होता है दूसरे नंबर पे। फिर शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित कुछ परिभाषाएं यदि दी गई हैं तो उन परिभाषाओं को तीसरे नंबर पे लेगा। Then उसके बाद परिभाषाओं के बाद इसकी विशेषता क्या होती है, क्यों हम इसको प्रयोग में लेते हैं, तो चौथे नंबर पे इसको करेगा। फिर उसके प्रकार कितने होते हैं ये पांचवें नंबर पे आएगा। Then उसकी प्रक्रियाएं क्या क्या हैं छठवें नंबर पे आएगा। और उसके बाद फिर क्रमिक रूप से सातवां, आठवां और कथन आलोचनाएं नौवें नंबर पे आएगा और उससे संबंधित कोई सुझाव है तो दसवें नंबर पे आएगा। तो ये क्या करेगा, ये वाला जो पाथ है ये शिक्षक अपने अनुसार जो है इसको क्रमिक करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रश्न है, प्रश्न में हम वापस आते हैं। प्रश्न में जो है वो दिया गया है कि पाठ्य सामग्री को बालकों के अनुसार क्रमिक करना, तो जी हाँ, एक शिक्षक शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग करके जो भी पाठ्य सामग्री है जो पाठ्यक्रम से निर्धारित है उसको क्या करता है, बालकों के अनुसार जो है वो क्रमिक करता है। और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी, तो ये भी हमारा क्या हो रहा है, करेक्ट हो रहा है, ये हमारा करेक्ट हो रहा है। तो प्रश्न है एक शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का प्रयोग परिलक्षित होता है, कैसे परिलक्षित होता है, तो यहाँ पे जो आंसर है हमारा डी करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी के रूप में, यानी कि शिक्षण की उचित विधि के प्रयोग के रूप में परिलक्षित होता है, बालक के सर्वांगीण विकास के रूप में परिलक्षित होता है और पाठ्य सामग्री को बालकों के अनुसार क्रमिक करने में परिलक्षित होता है। नेक्स्ट आइए अगले प्रश्न में आते हैं।
देखें, प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान के केंद्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक शामिल है? शिक्षा मनोविज्ञान के केंद्र में, यानी कि जो हमारा education psychology है वो किसके ऊपर फोकस्ड है या उसके सेंटर में कौन है, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान के केंद्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक, यहाँ पे देखें आप, इनमें से कोई एक हमें सिलेक्ट करना है। सबसे पहले संबंधित पाठ्यक्रम, संबंधित पाठ्यक्रम की बात करें तो संबंधित पाठ्यक्रम जो है शिक्षा मनोविज्ञान का भाग है, लेकिन केंद्र जो है हम इसको नहीं मान सकते हैं। शिक्षक की बात करें तो अगेन शिक्षक भी जो है शिक्षा मनोविज्ञान का जो है एक भाग है, लेकिन हम उसको फोकस नहीं मान सकते क्योंकि शिक्षक है और वहां पे यदि बालक नहीं है तो शिक्षण का कार्य या शिक्षा मनोविज्ञान का जो कार्य है वो पूर्ण नहीं किया जा सकता है। शिक्षण की विधियां, वही बात है, शिक्षण की विधियां आप प्रयोग किसके लिए करेंगे जब कोई होगा ही नहीं आपको सुनने के लिए या उस प्रयोग को समझने के लिए। तो यहाँ पे जो सबसे लास्ट तथ्य आ रहा है बालक, तो बालक जो है शिक्षा मनोविज्ञान के केंद्र में होता है, ठीक है। डी ऑप्शन क्या होगा इस प्रश्न के लिए करेक्ट होगा। बालक शिक्षा मनोविज्ञान के केंद्र में होता है जिसके लिए संबंधित पाठ्यक्रम, शिक्षक और शिक्षण विधियों का जो है वो प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। क्यों प्रयोग किया जाता है? क्योंकि ये जो तीनों हैं ये शिक्षा मनोविज्ञान के भाग होते हैं और इन भागों का प्रयोग करके जो है वो बालक को केंद्र में रख करके जो शिक्षण की क्रियाएं हैं वो पूर्ण की जाती हैं। तो शिक्षा मनोविज्ञान के केंद्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक शामिल होता है? क्योंकि यहाँ पे एक कहा गया है, इस वजह से हमने इन सबको जो है वो व्याख्यायित करने का प्रयास किया गया। यदि यहाँ पे ये प्रश्न में ये तथ्य लिखा होता है कि निम्न शिक्षा मनोविज्ञान के भाग कौन-कौन से हैं या शिक्षा मनोविज्ञान में सम्मिलित तत्व कौन से हैं या कौन है, अगर इस तरीके की चीजें आती तो फिर हम सभी को शामिल करते, लेकिन वहां पे केंद्र में यानी कि फोकस हमारा किसके ऊपर होता है, तो ऑब्वियसली जब शिक्षा मनोविज्ञान की बात करते हैं तो फोकस में हमारा बालक होता है, चाइल्ड होता है, जिसको सेंटर में लेकर के हम विभिन्न प्रक्रियाओं को पूर्ण करते हैं, जिसके लिए हम जितने भी मैथडोलॉजी है उनको प्रयोग में लेते हैं, शिक्षक के विभिन्न क्रियाकलापों को प्रयोग में लेते हैं, अधिगमन की संपूर्ण प्रक्रियाओं को सुनिश्चित करते हैं, शिक्षण की विधियों को समझते हैं और संबंधित पाठ्यक्रम को उसके अंदर शामिल करते हैं। लेकिन केंद्र में क्या होता है? बालक होता है। नेक्स्ट आए अगला प्रश्न।
बाल मनोविज्ञान का शिक्षा में प्रयोग शिक्षक शिक्षा को बनाता है। बाल मनोविज्ञान का शिक्षा में प्रयोग शिक्षा को बनाता है। क्या बनाता है? जब हम बाल मनोविज्ञान का प्रयोग करते हैं, यानी कि child psychology का प्रयोग करते हैं, तो child psychology को जब हम शिक्षा में, एजुकेशन में प्रयोग में लेते हैं तो उससे क्या बनता है? शिक्षा केंद्रीय, केंद्रित जो है शिक्षा, या विषय केंद्रित शिक्षा, बाल केंद्रित शिक्षा, या इनमें से कोई नहीं। तो यदि हम इन तीनों को देखने का प्रयास करें तो शिक्षक केंद्रित तो ये होगा ही नहीं, क्योंकि जब हम शिक्षा की बात कर रहे हैं तो शिक्षा जो है फोकस अगर हम लोग देखें तो मेन जो फोकस जो केंद्र है, मैंने अभी पिछले प्रश्न में ही आपको बताया था कि फोकस जो है वो बालक के ऊपर होता है। तो जब बालक के ऊपर है तो होता है तो शिक्षक केंद्रित हम कह नहीं सकते, विषय केंद्रित भी हम नहीं कहते हैं, ये क्या होगा, बाल केंद्रित होगा। तो बाल केंद्रित जो है हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इस प्रश्न का उत्तर ऑटोमेटिक एक्सप्लेनेशन में हमने पिछले प्रश्न में ही ले लिया। कई बार क्या होता है कि एक ही प्रश्न से दूसरा प्रश्न इस तरीके से संबंधित हो जाता है कि हमें उत्तर देने में बहुत आसानी होती है। ठीक उसी प्रकार से इस प्रश्न के साथ भी हुआ है। बाल मनोविज्ञान का शिक्षा में प्रयोग शिक्षा को बनाता है, क्या बनाता है, बाल केंद्रित बनाता है। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं। देखें अगला प्रश्न, और इस प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम का ये आखिरी प्रश्न है और बिल्कुल फैक्ट के ऊपर है, डेफिनेशन के ऊपर है। चूंकि डेफिनेशन के जो प्रश्न आपकी परीक्षाओं में आते हैं कहीं ना कहीं काफी विचलन होता है आपके मन में। जब भी डेफिनेशन के प्रश्न आप देखते हैं तो आप काफी विचलित हो जाते हैं, क्योंकि वहां पे कंफ्यूजन की स्थिति क्रिएट हो जाती है। तो मैंने कुछ क्लासेस साइकोलॉजी की जो है यहाँ पे आपके इसी चैनल पे अपलोड कर रखी हैं जो कि डेफिनेशन से संबंधित हैं, तो आप उनको देख सकते हैं, समझ सकते हैं। मैंने पूरा एक्सप्लेन कर रखा है कि आप किस तरीके से उसको तैयार कर पाएंगे या किस तरीके से वो आपको याद रहेगा। तो जो डेफिनेशंस होते हैं उनके जो मूल पॉइंट्स होते हैं, उन मूल पॉइंट्स को आपको जो जिन्होंने परिभाषाएं दी हैं उन विद्वानों के साथ जो है यदि आप उसको कनेक्ट कर पाते हैं, यदि आप उसको जोड़ पाते हैं, तो वो परिभाषा आपको कभी नहीं भूलेगी। तो विद्वानों के जो तथ्य हैं उनको और विद्वानों के नामों को, इन दोनों को यदि आप जोड़ पाएं तो कहीं ना कहीं ये आपकी परीक्षाओं के लिए एक बहुत उचित रणनीति होगी। और उचित रणनीति के साथ साथ यदि आप तैयारी करना आरंभ करते हैं तो सफलता किसी भी तरीके से आपके हाथ से नहीं छूटेगी। सफलता फिर कहाँ जाएगी, आपके पास ही आएगी। तो उसको बुलाने के लिए, उसको पास अपने रखने के लिए ये बहुत आवश्यक है कि आप परिभाषाएं जब भी तैयार करें, आप विद्वान के नाम के साथ साथ उस परिभाषा का कोर यानी कि मेन फोकस क्या है, आप उस तथ्य को जो है वो जोड़ने का प्रयास करें। चलें देखें, हम अगला प्रश्न देखते हैं।
शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है। शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों के तैयारी की आधारशिला है। बहुत ही पॉपुलर डेफिनेशन है ये। यदि आप शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित किसी भी किसी भी पुस्तक को पढ़ रहे हैं, किसी भी पुस्तक का अध्ययन कर रहे हैं, तो आपको ये डेफिनेशन हर जगह मिल जाएगी। ये कथन किसका है? तो कथन की यदि हम लोग बात करें तो सीधा फैक्ट बेसिस जो है ये प्रश्न है और ये आपको याद होना चाहिए कि ये कथन जो है स्किनर का है। ठीक है, ये कथन किसका है? ये कथन स्किनर का है। तो आज की प्रश्नोत्तरी में हमने पांच प्रश्न शामिल किए जो शिक्षा मनोविज्ञान के बिल्कुल मूल अवधारणा से संबंधित है, जो उनकी परिभाषाएं हैं, उसका अर्थ है और उसकी विशेषताएं बेसिकली अगर देखा जाए तो कुछ प्रश्न वहां से भी आए। तो हमने शिक्षा मनोविज्ञान के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं वहां से आज का प्रश्न लेने का प्रयास किया है। आशा करती हूँ कि आपको ये प्रश्न और उनके एक्सप्लेनेशन करने के पश्चात उसके जो ऑप्शंस हैं वो अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो आप लोग जो है इसी तरीके से तैयारी करते रहें, प्रश्नों को ध्यान से पढ़ें, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम या किसी भी प्रकार की कोई असुविधा या असहजता आपको प्रश्नों को लेकर के होती है तो दिए गए नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो, विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी, जिनकी भी तैयारी आप कर रहे हैं, टेट कीजिए, सुपर टेट कीजिए, रीट कीजिए, फर्स्ट ग्रेड कीजिए, सेकंड ग्रेड कीजिए, पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी, कुछ भी कीजिए, जहां पे भी education psychology आपका आता है उन जगहों पे आपके ये प्रश्न बहुत उपयोगी होंगे, तो आप इनकी तैयारी कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। Thank you so much.